47 स्टूडेंट्स ऐसे थे जिन्होंने स्कोर 180 आउट ऑफ 180 किया था, तो आप भी उनमें से एक हो सकते हैं।
अगर उस पर अच्छी पकड़ बना ली तो Physics में कोई दिक्कत आपको आने वाली नहीं।
कॉन्फिडेंटली एग्जाम के अंदर जाएं और आप परफॉर्म करें कि आपके स्कोर मैक्सिमम आए।
Physics को और अच्छा कैसे करें ताकि हमारा स्कोर 180 आउट ऑफ 180 आ जाए।
नमस्ते स्टूडेंट्स, मिशन सक्सेस के इस नए एपिसोड में आपका हार्दिक स्वागत है और इस सेशन में हम Physics डिस्कस करेंगे। मैं नीरज जैन, फैकल्टी Physics और member of medical core team, और मेरे साथ हैं अजय जांगीर सर, फैकल्टी Physics और member of medical core team.
Hello बच्चों,
देखिए बच्चों, इससे पहले आपको इसी प्लेटफॉर्म से, इसी चैनल से केमिस्ट्री और बायोलॉजी के लिए सेशंस प्रोवाइड किए गए थे और आपने महसूस किया होगा कि उन सेशंस से आपको काफ़ी फ़ायदा हुआ होगा। और हम चाहते हैं कि अगर आप इसी तरह से सारे सेशंस को अटेंड करते रहेंगे तो डेफिनेटली आपको बहुत अच्छा फ़ायदा होगा। अब बात आती है बच्चों Physics की, तो अगर हमें Physics में अच्छा स्कोर करना है तो dear students, if our is approach is very proper and execution is very well managed, then we can score maximum with minimum efforts. अब बात आती है कि हम इसको कैसे करें, तो हमारी जो स्टडी है वो प्योरली एग्जामिनेशन ओरिएंटेड होनी चाहिए। अब एग्जामिनेशन ओरिएंटेड स्टडी हम कैसे करें, ये सर आपको डिस्कस करेंगे।
थैंक यू सर. तो बच्चों, पूरे साल भर आपने Physics की तैयारी करी है, अभी जो बचा हुआ समय है उसमें Physics को और अच्छा कैसे करें ताकि हमारा स्कोर 180 आउट ऑफ 180 आ जाए। तो हमें प्रॉपर तरीके से रिवीजन करना है और Physics में क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो सबसे इम्पोर्टेंट है, जहाँ भी आपने कोचिंग ली है, अगर आपने सेल्फ स्टडी करी है तो नोट्स बनाए होंगे, तो आपके जो क्लास नोट्स हैं वो सबसे इम्पोर्टेंट हैं। इसके अलावा Physics में क्वेश्चन प्रैक्टिस इंपॉर्टेंस रखती है, तो जो भी स्टडी मटेरियल आपने फॉलो किया है या जो भी टेक्स्ट बुक करी हैं उनको वहाँ से आप क्वेश्चन प्रैक्टिस जरूर करें। Physics में, Physics का नेचर कहें इसको कि भाई इसमें रट कर चीज़ें सीखी नहीं जा सकती, तो Physics में क्रैमिंग से कुछ भी होने वाला नहीं है। Physics में जो भी शॉर्ट ट्रिक्स, जो भी मेथड्स आपको आपके सर लोगों ने बताए हैं या जो बुक से आपने पढ़े हैं, तो डेफिनेटली उस पर हमें कमांड करना होता है। अगर उस पर अच्छी पकड़ बना ली तो Physics में कोई दिक्कत आपको आने वाली नहीं है। Physics में एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की बात करें तो जो भी पुराने आए हुए क्वेश्चंस हैं उनसे सिमिलर कई क्वेश्चन आपको रियल एग्जाम में देखने को मिलते हैं। हमने 20 सालों का एनालिसिस किया है, 20 सालों से हम देख भी रहे हैं कि भाई NEET, इससे पहले सीबीएसई पीएमटी, एआईपीएमटी हुआ करता था, तो उसमें भी जो पेपर आता था उस पेपर में 70 टू 80 परसेंट क्वेश्चन ऐसे होते थे कि पुराने आए हुए क्वेश्चंस के सिमिलर होते थे, रिफ्रेम्ड होते थे, उसमें कुछ डेटा चेंज करके वो क्वेश्चन वैसा ही बना दिए देते थे। तो अपने को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे काफ़ी ध्यान देना है। अब हम बात करें NCERT की। Physics में NCERT की इंपॉर्टेंस तो है, लेकिन बायो और केमिस्ट्री की तुलना में काफ़ी कम है, क्योंकि Physics में अधिकतर क्वेश्चन न्यूमेरिकल्स ही आते हैं, लेकिन कुछ चैप्टर Physics में ऐसे हैं जहां पे हमें NCERT को तवज्जो या इंपॉर्टेंस देनी होगी। तो इलेवेंथ की बात करें तो इलेवेंथ में एसएचएम वेव टॉपिक ऐसा है जहां पे हम NCERT को इंपॉर्टेंस दे सकते हैं। ट्वेल्थ में भी कई टॉपिक ऐसे हैं, अगर मैं बात करूं magnetism, EM waves, semiconductor electronics, modern physics, ये टॉपिक ऐसे हैं जो जिन पे थ्योरी के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं NCERT से, तो इन पे पकड़ बनाने के लिए आपको NCERT से पढ़ना चाहिए। इसके अलावा न्यूमेरिकल प्रैक्टिस के लिए NCERT के सॉल्व एग्जाम्पल सफिशिएंट हैं। अगर आप NCERT से पहले पढ़ चुके हैं तो डेफिनेटली वहाँ से हमें जो न्यूमेरिकल सेक्शन में सॉल्व एग्जाम्पल करने चाहिए, points to ponder and summary. Exercise question करने की अभी भी ज़रूरत नहीं है। और सॉल्व एग्जाम्पल्स में भी ऐसे क्वेश्चंस अवॉइड कर सकते हैं जिसमें मैथमेटिकल कैलकुलेशन या मैथमेटिक्स का इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा है, क्योंकि आप भी जानते हैं प्री मेडिकल और आईआईटी दोनों स्टूडेंट्स के लिए NCERT Physics में सेम ही है। तो NCERT में इतना कर लेंगे तो काफ़ी आपका काम हो जाएगा। अब हम प्रीवियस ईयर के एनालिसिस पे आते हैं। मैं नीरज सर से रिक्वेस्ट करूंगा तो बच्चों को प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चंस के एनालिसिस के बारे में बताएं।
देखिए बच्चों, NEET एग्जाम की जो कंडक्टिंग बॉडी है, गवर्निंग बॉडी है, वो एनटीए है और एनटीए ने लास्ट सिक्स इयर्स में टोटल नाइन पेपर्स लिए हैं और हमने उन नाइन पेपर्स को दो एंगल से एनालाइज किया है और वो दोनों ही एंगल्स हम आपके सामने रिप्रेजेंट करेंगे। देखिए, पहला एंगल था हमने उनको क्लास के बेसिस पर एनालाइज किया और दूसरा एंगल था हमने उनको टॉपिक वाइज एनालिसिस किया और दोनों में से कौन सा मेथड ज़्यादा अच्छा है वो आप खुद देख पाएंगे। देखिए, पहला जो एनालिसिस था वो क्लास के बेसिस पर था, तो क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ में से कितना परसेंटेज NEET एग्जाम में पूछा गया, तो आप ये पाएंगे कि 2016 से लेकर 2019 तक ये वेटेज ऑलमोस्ट कंसिस्टेंटली इक्वल बना रहा, यानी जितना Weightage इलेवेंथ का था ऑलमोस्ट उतना ही Weightage ट्वेल्थ का बना रहा। तो आप ये देख सकते हैं इसको यहाँ पर, और उधर सर ने आपको भी अंडरलाइन करके बताया है, तो आप ये समझ सकते हैं कि ये Weightage ऑलमोस्ट इक्वल था, यानी जो बच्चे इलेवेंथ के टॉपिक तैयार करते रहे और जो बच्चे ट्वेल्थ के टॉपिक तैयार करते रहे सर उनको बराबर बराबर फायदा होता रहा। लेकिन 2020 और 2021 यानी कोविड के बाद तो आप ये देख सकते हैं कि कोविड के बाद ये जो रेशो है ये सिग्निफिकेंटली चेंज हो गया। तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पर परसेंटेज में बहुत बड़ा फ्लक्चुएशन आ गया। तो सर ने आपको अंडरलाइन करके बताया है कि यहाँ 37% और वहाँ 63%, यानी 11th और 12th का वेटेज ऑलमोस्ट 1/3 और 2/3 हो गया है। तो हम ऐसे बोल सकते हैं कि 2020 और 2021 में हमारा पेपर ऑलमोस्ट 12th क्लास की तरफ इंक्लाइंड हो गया। अब आप देख सकते हैं कि 2021 में एक चेंज एनटीए की तरफ से और आया और उन्होंने आपको चॉइस प्रोवाइड करवाई। तो उस चॉइस में आपने देखा होगा कि सेक्शन बी में आपको 10 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने थे आउट ऑफ 15 क्वेश्चंस। तो अगर हम वहां वेटेज की बात करें तो उस समय सेक्शन ए में जो टोटल 35 क्वेश्चंस आए थे उन 35 क्वेश्चंस में से 23 क्वेश्चन 12th वाले पोर्शन से थे, जिसका वेटेज ऑलमोस्ट कितना था, ऑलमोस्ट 66% था। लेकिन अगर आप सेक्शन बी की बात करें तो बच्चों ध्यान से देखिए कि सेक्शन बी में करने आपको 10 क्वेश्चंस थे, लेकिन अगर आपने देखा होगा तो वहां पर ट्वेल्थ वाले पोर्शन से आपको 9 क्वेश्चंस देखने को मिले। इसका सीधा मतलब हो गया कि आपका वहां पर एक तरह से जिन बच्चों का ट्वेल्थ पोर्शन बहुत अच्छा रहा होगा उन्होंने 9 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करके लगभग ही मान के चलिए सेक्शन बी को पूरा अटेम्प्ट कर लिया। लेकिन अब आगे क्या ये ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा, तो ये हमारे लिए प्रेडिक्शन करना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हम ये जो गेस कर रहे हैं ये एक तरह से एक तरह से प्रोबेबिलिटी वाला मेथड है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर वेटेज कभी भी फ्लक्चुएट हो सकते हैं। तो हम चाहते हैं कि हम प्रोबेबिलिटी की तरफ ना बढ़कर बल्कि एक ऐसे मेथड की तरफ बढ़ें जो सर्टेनली आपको एक अच्छा स्कोर दिलाए और उसमें आप कॉन्फिडेंटली एग्जाम के अंदर जाएं और आप परफॉर्म करें कि आपके स्कोर मैक्सिमम आए। तो वो मेथड क्या हो सकता है वो अब आपको सर डिस्कस करेंगे।
Thank you sir. तो बच्चों, जो सर ने क्लास वाइज डिस्ट्रीब्यूशन मेथड बताया है, दूसरा मेथड हमने लिया है कि भाई पूरे Physics सिलेबस को टॉपिक्स में डिवाइड किया है, तो 24 टॉपिक्स में हमने डिवाइड किया है। उसमें जिनका वेटेज ज़्यादा है उसको ऊपर रखा है और उसमें से 12 टॉपिक अच्छे वेटेज वाले सेलेक्ट किए हैं। अगर उन 12 टॉपिक्स को हम करते हैं तो एक अच्छा स्कोर जनरेट कर सकते हैं। तो मैं उन टॉपिक्स के नाम भी आपको बताऊंगा। सबसे टॉप पे जो टॉपिक है थर्मल Physics, जिसमें से पर पेपर, हर पेपर में ऑन एवरेज 5 क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। इसके बाद मॉडर्न Physics, ये भी बहुत आसान टॉपिक है, ट्वेल्थ का है ये, इसमें से भी 5 क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। ऐसे ही नंबर ऑफ क्वेश्चंस हमने लिखे हुए हैं। एवरेज करंट इलेक्ट्रिसिटी से 3, सेमीकंडक्टर से 3, रे ऑप्टिक्स 3, मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट से 3, इलेक्ट्रोस्टैटिक से 2, रोटेशनल मोशन से 2, properties of matter and fluid mechanics से 2, ग्रेविटेशन से 2, वेव ऑप्टिक्स से 2 एंड काइनेमेटिक्स से 2। तो ये इन 12 टॉपिक्स का Weightage wise हमने आपको दिखाया है। अगर इनके नंबर ऑफ क्वेश्चंस को जोड़ें और उसको मार्क्स में कन्वर्ट करें तो वो मार्क्स आते हैं 135 प्लस मार्क्स, मतलब 180 में से 135 प्लस मार्क्स आपके इन टॉपिक्स को तैयार करने से आ जाएंगे। लेकिन मेरी गाइडेंस ये है कि आपको सारे टॉपिक पढ़ने हैं, सभी को इंपॉर्टेंस देनी है, लेकिन इनको थोड़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस देनी है। तो बच्चों, एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूं, NEET 2021 में 16 लाख बच्चों ने जो एग्जाम दिया था उसमें केवल 47 बच्चों के 180 आउट ऑफ 180 स्कोर आया था। इस साल इस संख्या के बढ़ने की पूरी उम्मीद है, क्योंकि एनटीए ने 3 घंटे की जगह 3 घंटे 20 मिनट का समय बच्चों को दिया है, तो डेफिनेटली बच्चों की एक्यूरेसी बढ़ेगी, एक्यूरेसी बढ़ेगी तो Physics में मार्क्स भी बढ़ने की उम्मीद है। और आप में से कई बच्चों के मार्क्स 180 आउट ऑफ 180 आने की पूरी उम्मीद है। अब 180 मतलब 135 से 180 कैसे अचीव करें, इसके बारे में नीरज सर से रिक्वेस्ट करूंगा कि बच्चों को बताएं आप।
देखिए, जैसे सर ने आपको बताया है कि 47 स्टूडेंट्स ऐसे थे जिन्होंने स्कोर 180 आउट ऑफ 180 किया था, तो आप भी उनमें से एक हो सकते हैं। पर थोड़ा ध्यान ये रखिए कि जो सर ने आपको टॉपिक्स बताए उनको बहुत डेप्थ से पढ़िए और बाकी जो रिमेनिंग टॉपिक्स हैं इन टॉपिक्स को बच्चों छोड़ना नहीं है। लेकिन अगर हम इनको बेसिक लेवल पर भी तैयार कर लेते हैं तो डेफिनेटली हमारा स्कोर बहुत अच्छा हो सकता है और हम टूवर्ड्स 180 जा सकते हैं। अब मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल दूं। हालांकि ये लो वेटेज वाले टॉपिक्स हैं, लेकिन लास्ट ईयर अगर आप देखेंगे तो unit dimension and measurement topic से 3 क्वेश्चंस आए, ठीक है, और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से 2 क्वेश्चंस आए। तो आप ये देखिए कि इन दोनों क्वेश्चन से मिलाकर आपको टोटल पेपर में कितने क्वेश्चंस मिल गए, 5 क्वेश्चंस मिल गए। अब ये टॉपिक छोटे हैं लेकिन फिर भी यहाँ से 5 क्वेश्चंस आ गए। तो आप ये देख सकते हैं कि ये चाहे इनका वेटेज कम है, लेकिन ये अगर फ्लक्चुएट करेंगे यहाँ पर तो किसी भी छोटे टॉपिक से आपको नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा मिल सकते हैं। तो अगर आप पुराने वाले वेटेज को फॉलो करके चलेंगे तो आप ये मान के चलिए डेफिनेटली आपको 135 तो आना ही है, लेकिन अगर आप इनकी भी एक बढ़िया स्टडी करते हैं तो डेफिनेटली आपका जो स्कोर होगा वो स्कोर लगभग 180 की तरफ बढ़ेगा। तो छोड़ना कुछ, किसी भी टॉपिक को नहीं है, पढ़ना पूरे को है, उनको आपको थोड़ा सा डेप्थ से पढ़ना है और इनको भी कम से कम आप बिल्कुल बेसिक से पढ़ें। तो मैं आपको कॉन्फिडेंटली बोल सकता हूं, if your study is very proper, very prompt, with well manner, then you can score 180 on 180 without any hesitation. अब मैं चाहूंगा जहांगीर सर से कि इस 180 के 180 को लाने के लिए जो एग्जीक्यूशन करना है वो एग्जीक्यूशन कैसे किया जाए।
Thank you sir. तो बच्चों, सर ने बताया कि 135 को 155 में, 155 में कन्वर्ट करना है, फिर उसको 180 में, मतलब जो भी NEET सिलेबस में Physics के जो भी टॉपिक्स दिए हैं सबको हमें पढ़ना है। जो लो वेटेज है उनको कम से कम सुपरफिशियली या टच तो करना है, बाकी हाई वेटेज वाले टॉपिक्स को हमें ज़्यादा इंपॉर्टेंस देनी है।
अब Physics में अधिकतर क्वेश्चन न्यूमेरिकल्स आते हैं, तो न्यूमेरिकल क्वेश्चन करने का एक प्रॉपर मेथड होता है, उस मेथड पे हम चर्चा करेंगे। तो जो भी क्वेश्चन आपके सामने आए उसको हमें ढंग से पढ़ना है, केयरफुली पढ़ना है, उसमें कहाँ कॉमा कहाँ फुल स्टॉप दिया है इसको ध्यान से देखना है। उसके अलावा उस क्वेश्चन में क्या डेटा दिया है, क्या गिवन है, क्या पूछा है, उस पर ध्यान रखना है। और दिमाग में ही कौन से मेथड से वो क्वेश्चन सॉल्व होगा, कौन सा फॉर्मूला उसमें अप्लाई होगा, वो हमें पूरा देखना है। उसके बाद केयरफुली अपने को न्यूमेरिकल वैल्यूज उस फॉर्मूले में पुट करनी है और कैलकुलेशन बड़े ही कूल माइंड से करनी है ताकि हमारी 100% एक्यूरेसी आए। 100% एक्यूरेसी आएगी तो डेफिनेटली आप 180 की तरफ मूव करेंगे। तो बच्चों ऐसे आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। अब टाइम बचाने की कुछ टेक्निक्स हैं Physics में, वो मैं आपको बता देता हूँ। Physics में कई बार ऑप्शन दूर दूर होते हैं तो वहाँ पे आप अप्रॉक्सीमेट कैलकुलेशन करके टाइम बचा सकते हो। एक ऑप्शन एलिमिनेशन मेथड से भी आप टाइम सेव कर सकते हो। ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, तो यही आंसर होगा। इसके अलावा कई क्वेश्चन ऐसे भी आते हैं जहां पे यूनिट्स तीन ऑप्शन में गलत हैं, चौथे में सही है, तो बिना कैलकुलेशन के भी यूएनडी मेथड से आप आंसर निकाल सकते हो। Physics में 45 या 50 क्वेश्चन इस साल आएंगे आप, उसमें से 2-5 क्वेश्चन थोड़े टफ या लेंदी कैलकुलेशन वाले आएंगे, तो डेफिनेटली उनको हमें सेकंड राउंड में करना है। फर्स्ट राउंड में हम उन क्वेश्चंस को सर्कल लगा के सेकंड राउंड के लिए छोड़ दें ताकि उनकी जगह आप दूसरे आसान क्वेश्चन कर सको, क्योंकि हर क्वेश्चन के मार्क्स 4 ही हैं। ये तो है नहीं कि इजी क्वेश्चन के मार्क्स कम हैं, टफ क्वेश्चन के मार्क्स ज़्यादा हैं। तो फर्स्ट राउंड में जहां उस क्वेश्चन में 5 मिनट लगे, उस 5 मिनट में आप दूसरे 10 क्वेश्चन करो ताकि आपका स्कोर बढ़े। अगर इस तरह करोगे तो डेफिनेटली आप अच्छा स्कोर, बैलेंस स्कोर प्राप्त कर लोगे और एक अच्छे मेडिकल कॉलेज में जाओगे। तो बच्चों, जो भी हमने वेटेज चार्ट में टॉपिक्स देखे थे अच्छे वेटेज वाले, उन सभी टॉपिक्स का एनालिसिस टॉपिक वाइज हम इसी चैनल पे लाएंगे। तो डेफिनेटली इस चैनल के टच में रहिएगा। अगर आपने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you.
Thank you and wish you a very best of luck.